अब ये सारी चीज़ें मुझे लेनी पड़ रही है ना, इसको कहते हैं समय का फेर। एक दिन ऐसा था, समय किसका कब पलट जाए नहीं पता। और ये उनके साथ भी पंद्रह साल गुजारे, वो मुझे ही छोड़ के चले गए। छोड़ के गए तो वो एक लगता है ना कि वो बाढ़ आ गई है, सब कुछ, सब कोई बह गए हूँ, सब बह गए हूँ, बस मैं और मेरी बच्ची बची।
मैं क्या बना रहा है?
पालक बनाई है
हम्म।
और ये रोटी
और इसमें क्या चढ़ा है?
इसमें कुकर में आलू, क्योंकि आज ग्यारह से चावल बनाऊँगी नहीं मैं।
हम्म।
ये देख पालक कितनी प्यारी बनी है।
मिर्ची वाली तो नहीं है?
नहीं, क्यों तुझे मिर्ची नहीं खानी थी?
नहीं ज़्यादा नमक कर दिया था उस बार के में।
देख इधर देख, नमक तो मैंने कम बनना करा है।
ज़्यादा नमक कर दिया था ना उस बार के में।
ये रोटी में अभी घी लगा
अब आई ना चैनी इसको देख के मुझे।
किसको?
इसको।
क्या टमाटर डाला है ना मैंने, वो बॉईल करके भून के अच्छा मसाले वाला।
इसकी मुझे
ये ले। हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। तो आप लोग कैसे हैं? जय श्री श्याम। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं सुबह का नाश्ता या खाना जो भी समझ लो वो बन रहा है हमारे इधर। मैंने बनाया हुआ है पालक, जो कि बहुत टेस्टी बना हुआ है। हालांकि हमने तो नहीं खाया क्योंकि हमारा व्रत था, और श्रेया ने खाया था तो वो बोल रही थी कि मम्मी बहुत अच्छा गर्मा गर्म साग बना हुआ था, गर्मा गर्म रोटियां घी लगाकर मैंने उसे दिया कि अच्छे से, क्योंकि सुबह से पढ़ रही थी तो मैंने बोला ये अच्छे से भरपेट खाकर चले जाए और अच्छे से अपना एग्ज़ाम दे। तो यहाँ पर मैंने उसकी थाली लगा दी है, वो खाएगी। खाने के बाद बोल रही थी बहुत अच्छा बना। <laughs> तो फ्रेंड्स, श्रेया यहाँ पर खाना खा रही है और हमारा किचन फैला हुआ है इसलिए क्योंकि अभी ना राशन आने वाला है, तो मैंने बोला कि मैं सारे डब्बों में भरूंगी तभी जाकर सब कुछ जमाऊंगी। यहाँ पर श्रेया खाना खा रही है, खाना खा करके जाएगी पेपर देने के लिए। और यहाँ पर मैंने ऐसे अभी साफ़ कर दिया है, देख सकते हो। और कुकर में आलू हैं, तो मेरा आज व्रत है एकादशी का, पानी लेके जा रही हूँ मैं यहाँ पर। और श्रेया ने अच्छे से खाना खा लिया है। श्रेया खाना खा लेती है तो
छह रोटी खा रही हूँ मैं छठवीं।
ए गिनते नहीं है। तो सब्जी बहुत प्यारी लगी, श्रेया बोल रही है बहुत अच्छी लगी है, बहुत ज़्यादा।
इतनी मस्त है सब्ज़ी।
आज मेरा व्रत है ना इसलिए अच्छी लगी।
सब अच्छा लगता है।
हाँ
भूख में सब अच्छा।
ए चल, बोल रही भूख में सब अच्छा लगता है।
ये श्रेया के लिए मैंने मंगवाया हुआ है और पहनेगी वो, जब वो आएगी तो उसके, यानी वो तो एग्ज़ाम देने गई है तो उसके आने से पहले ये आ गया था। और यहाँ पर ये दादा राशन लेकर आ रहे हैं, राशन आ चुका है। तो अब जब आएँगे देखेंगे क्या कैसा आया हुआ है। और मैं ब्लॉग शूट कर रही थी तो मैं अपना काम ही कर रही थी, इसलिए मेरा ब्लूटूथ लगा हुआ है। उसके बाद यहाँ पर मैंने आप लोगों से ढेर सारी बातें की, बट वॉइस नहीं आई, पता नहीं क्यों म्यूट हो गया। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता रही थी कि मैंने आज स्टेटस लगाया हुआ है, श्रेया का मोबाइल है, तो ये जो मम्मी वाला फोल्डर है ये खोलेगा। तो यहाँ पर ये शुक्ला जी का एक वीडियो था जो कि इसमें वो इसी तरीके से हँसते थे और ज़्यादा कुछ बोलते नहीं थे और बस कुछ ऐसी उनकी मुस्कुराहट यही सब देख रही थी मैं। और ये सरिता है जो कि उसका फ़ोल्डर भी खुल गया था। यहाँ पर श्रेया से मैंने बोला था, श्रेया झाड़ू ला कर के रैक में डाल दो, अभी नहीं निकालेंगे अपन, क्योंकि जो पहले की रखी हुई है उसे यूज कर लेते हैं, उसके बाद ही निकालेंगे। तो उसने ऐसा निकाला, उसका पन्नी निकाल दिया और फिर उसको आज एक बात सोच कर के बड़ा दुख सा हो रहा है कि मैं किसी की बेटी हूँ और इतनी उम्र भी नहीं है कि इंसान मुझे भुला सके। कि अगर बोलते हैं ना कि कोई साठ सत्तर साल का हो जाए, पचास साल का हो जाए तो भुला दे कोई इंसान मुझे। इंसान मीन्स मम्मी पापा, उनकी तो मैं बेटी हूँ ना, उनको भी मेरी चिंता नहीं होती है, क्या कर रही क्या नहीं कर रही, कैसी है। दुख होता है। सबको, यानी मेरी भी बच्ची है, एक बोलते ना साठ सत्तर साल का इंसान हो जाता है तो भूल जाते कि हाँ माँ बाप भूल रहे हैं कुछ भी है, पर मेरी तो कंडीशन ही दूसरी है, फिर भी मेरी कोई चिंता फ़िक्र नहीं होती है। तो मैं भी यही सोच रही थी कोई चीज़ है ना, मेरी कुछ पुरानी रील्स हैं, मैं देख रही खुद को, सबको देख रही, मेरी कोई चिंता ही करने वाला नहीं है।
कैसी कैसी लाइफ होती है क्यों? अभी राशन आ चुका है और मैंने जमाया नहीं है, अभी तो खोल के ही नहीं देखा है कैसा क्या है। बस यहाँ पर ये बिल रखा हुआ था, यहाँ से मैं इतना दिखाऊंगी, इसको मैं इस साइड से पीछे मोड़ लेती हूँ। मैं बिल दिखा दिखा देती हूँ कितने का आया है बिल। बिल दिखाती हूँ, आप लोग बिल देखिए। यहाँ पे उल्टा है ना, बैक करके दिखाती हूँ। तो यानी कम कम ही सामान मंगाया, पर महंगाई इतनी है कि मैं बिल देखकर थोड़ा सा मुझे लग रहा है कितनी महंगाई आ गई है। कुछ चीज़ें हैं जो कि जब हम सारे लोग एक साथ रहते थे, जब ये थे, तो बहुत सारी चीज़ें हमें ख़रीदनी नहीं होती थी। हालांकि ये बात शेयर करने की नहीं है, पर मैं शेयर करती हूँ। क्या है, कोई अनोखी बात नहीं है, पर मैं शेयर करती हूँ कि बहुत सारी चीज़ें यानी कि खेती किसानी सब कुछ है, घर से मदद मिलती थी यहीं से बहुत सारी चीज़ें, पर अब ये सारी चीज़ें मुझे लेनी पड़ रही है ना, इसको कहते हैं समय का फेर। एक दिन ऐसा था, समय किसका कब पलट जाए नहीं पता। और ये पता है इतना कि दुख हमेशा के लिए नहीं होता और सुख भी हमेशा के लिए नहीं होता है। इसका आना जाना लगा रहता है, पर दुख किस प्रकार का आ रहा है ये भी नहीं पता और सुख किस प्रकार का आ रहा है ये भी नहीं पता। मेरे को ना अच्छा नहीं लगता है, पर लाइफ कट रही है। ये कभी कभी सोचती हूँ आज आप लोगों से ये बातें करूँगी, ये थोड़ा सा दिल का बोझ हल्का होता है, क्योंकि हमने तो अपना ब्लॉग शेयर कर दिया, डेली आ रहा है, लोग देख रहे हैं अरे खुश है, गा रही है, नाच रही है, खुश है। और पहली बात तो मैं खुश रहूँ चाहे दुखी रहूँ, कुछ भी है, जब मेरे अपनों को ही फ़र्क नहीं पड़ रहा है तो फिर तो बहुत दूर दूर के लोग हैं, उनको क्या फ़र्क पड़ने वाला है। और मैं किसी को फ़र्क भी नहीं पड़वाना चाहती हूँ, बट सोचती हूँ अपनी लाइफ के बारे में यार, ऐसी भी लाइफ है कि बचपन से अभी तक का याद करो, अगर अपनी जर्नी याद करूँ मैं, बचपन से माँ बाप का प्यार, सब कुछ, भाई बहन जो बचपन बीता, दादी दादा, सब कुछ था। शादी हुई, जिनके लिए सब कुछ छोड़ छाड़ के आई, उनके साथ भी पंद्रह साल गुजारे, वो मुझे ही छोड़ के चले गए। छोड़ के गए तो वो एक लगता है ना कि वो बाढ़ आ गई है, सब कुछ, सब कोई बह गए हूँ, सब बह गए हूँ, बस मैं और मेरी बच्ची बची। ऐसे ही लगता है मेरे को, वीरान एक जंगल में मैं और मेरी बच्ची बची है, फिर से उठ के खड़ी हुई हूँ, ऐसा कुछ कुछ लगता है। सब बह गए, सारे रिश्ते बह गए, सब कुछ हो गया। व्लॉग तो जब तक हूँ मैं सही सलामत तब तक तो ब्लॉग रोज़ आएँगे, चाहे मैं जैसी भी परिस्थिति में, चाहे मैं जैसा भी मेरा मूड रहे, मैं तो आप लोग के साथ शेयर करूँगी। अभी मेरा दिमाग सही नहीं है, कुछ दिन से मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है ना, कुछ भी चीज़ में मन भी नहीं लग रहा है। कितना अपने आप को संभालूं, कितना क्या करूं। श्रेया भी छत पे अपनी फ्रेंड से बात कर रही है, वो लोग एग्ज़ाम की बात कर रहे हैं, आज पेपर देकर आए हुए हैं, इंग्लिश का था तो वो लोग बातें कर रहे हैं। तो बच्ची से भी क्या कहो, अपने मन की बात थोड़ी ना कहेंगे हम। अभी यही बस सोच रही हूँ कि राशन खाली करूँगी, व्लॉग शूट हो जाएगा, कल का व्लॉग रेडी हो जाएगा। आज मैंने क्या किया, आज मैंने कुछ नहीं किया, बस ये जगह, ये जगह नहीं छूटती है मुझसे। मैं यहीं पर मेरा सारा दिन गुजर जाता है। जो काम किया आप लोगों ने देखा, जो मैं कभी-कभी व्लॉग, व्लॉग में बता देती हूँ, जो मेरे काम रहते हैं वो मैंने किया और आके मैं इसी जगह में बैठ जाती हूँ। बस मेरा सारा दिन ऐसे ही बीत जाता है इस जगह में। मोबाइल में काम करना है, कुछ भी, और मैं किसी से बात करना पसंद नहीं करती। क्या बात करना, क्या किसी का टाइम पास करना, क्या मैं फालतू हूँ क्या मैं किसी का टाइम पास करूँगी, किसी से अपने दुख दर्द। अरे इससे अच्छा ना चुप रहो, किसी से बात मत करो, क्योंकि कोई किसी का नहीं है। सब लोग उस समय तो सुन लेते हैं जब देख जैसे इंफॉर्मेशन लेने आते हैं, कोई भी व्यक्ति हो, लोग इन्फॉर्मेशन लेने आते हैं, इन्फॉर्मेशन ले लिए, चाहे फ़ोन में हो, वैसे तो मेरे घर में कोई नहीं आता है, पर लोग बस इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं कि इसकी लाइफ में चल क्या रहा है, क्या नहीं चल रहा, और दूर का देखा वही लोग कर लेते हैं, अरे बहुत पार्सल आ रहे हैं ये, अरे पार्सल आ रहे हैं कुछ भी है वो भी तो देखो, उसमें मेहनत लगती है, है ना, कोलैबोरेशन है, कुछ भी है। बहुत मेहनत करती हूँ, डेली वीडियो बनाती हूँ, बहुत दिमाग में चलता रहता है कि नहीं, जैसे रोज़ इंसान जॉब में जाता है ना, वैसे ही मुझे भी एक वीडियो अपलोड करना ही करना है, क्योंकि मुझे पता है जो लोग मुझे पसंद करते हैं वो वीडियो का इंतज़ार कर रहे होंगे।
मुझे डेली एक्टिव रहना ही होगा। बहुत कुछ लोगों के मैं डांस के वीडियो देखती हूँ, खुशी के वीडियो देखती हूँ, अपनी फैमिली के साथ लोग रील बना रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं। मेरे पास तो कुछ है ही नहीं तो मैं अकेली ही करती हूँ। सोचती हूँ कि आपका किसी न किसी तरीके से इंटरटेनमेंट हो और मैं अच्छे से अच्छा प्रेजेंट करूँ कोई भी चीज़। कोशिश करती हूँ पर क्या करूँ, अभी शायद लक साथ नहीं दे रहा है मेरा। जो भी है भगवान जी के भरोसे हैं। अब जैसा बिगाड़ा गया है संभालो। आगे की लाइफ का कुछ भी नहीं पता है कि क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है, कुछ भी नहीं पता है। पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है कि शायद मैं एक दिन ऐसे मैं बिल्कुल ना व्लॉग आएगा, ना मेरा आता पता चलेगा, ना कुछ ऐसा लगता है और होगा ऐसा शायद। तो एक दिन मैं गायब हो जाऊंगी एकदम से अचानक से, इसलिए अभी ये जब तक हूँ, जब तक आप लोग मेरे ब्लॉग देखिए, फिर अचानक से गायब हो जाऊंगी, बस इतना ही कहूँगी। Bye bye.